हाई हाई्स कैसे हो आप सब आप देख रहे हो मेरा साथ मेरा चैनल लाइब गोन और आज आप एक्स्प्रोर करने वाले हैं फिर्यानका एक मातव हिल पुथेशन मोर्नी हिल्स को इस वीडियो में आप मेरे साथ जानेंगे आप मोर्नी कब आ सकते हैं कैसे आ सकते हैं मोर्नी में आप कहां स्टे करें यह कंप्ली टाइट नेरी में वीडियो के एंच तक आपके साथ शेयर करें अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइ करें इस पीडियो को लाइक करें एंड नाव विदाउट मच अडू लेट्स बिइंगर के पास्थित मोर्ने हिल्स हर्याना का एक खुबसूरत हिल स्टेशन है यह अपने के लिए जाना जाता है यहां के फेमस टूरिस्ट अट्रेक्शन में है टिकर ताल एडवेंचर स्पोर्ट्स एडवेंचर पार्क एंड मोर्नी फोर्ड मोर्नी हिल्स चंडिगर से अराउंड 40 किलोमेटर्स दूर है यहां आने के लिए नीरेस रेलवे स्टेशन एड एरपोर्ट चंडिगर में है अगर आप बस से आना चाहते हैं तो आपको चंडिगर से डरेक्ट बसेज मिल जाएंगी अगर आप चाहें तो टैक्सी हायर करके मोर्नी हिल्स तक आ सकते हैं सबसे पहले हम गए एडवेंचर पार्क इस पार्क का इनाउग्रेशन फॉर्मर चीफ मिनिस्टर श्री ओम परकास चोटाला जी ने 2004 में किया था एडवेंचर पार्क की एंट्री टिकेट बड़ों के लिए 50 रुपीज और बच्चों के लिए 30 रुपीज है यहां पर आप कई सारी फन एक्टिविटीज कर सकते हैं इस पार्क में बहुत सारे कलरफुल बर्ड हाउस बने हुए हैं यहां बच्चों के लिए हॉंटेड हाउस बना हुआ है जिसे बच्चे बहुत ही इंजॉय करते हैं एडवेंचर पार्क में एक ट्री हाउस पी है ट्री हाउस बेसिकली पेड़ पर बना हुआ लकडी का घर होता है इस ट्री हाउस से वैली व्यू और जील के नजारे बहुत ही मनमोहक हैं यहां की दो जीलों में यह जील छोटी है जिसे छोटी ताल या दुरॉपती ताल भी कहा जाता है इस एडवेंचर पार्क में एक भूल भूलईया भी है जिसमें एक बार तो आप भिगुम हो ही जाएंगे बच्चों को इस मंकी मेज में रास्ता ढूड़ने में बहुत ही मजा आता है इस मंकी मेज में रास्ता ढूड़ने में आपको कम से कम दस मिनट लग जाएंगे इस एडवेंचर पार्क को खास तोर पे बच्चों के लिए ही बनाया गया है इस पार्क पे एक छोटा सा कैफेटेरिया भी है एडवेंचर पार्क के बाहर ही पार्किंग स्पेस है जहां आप अपनी कार पार्क कर सकते हैं एडवेंचर पार्क के बाद हम गय टिकर ताल टिकर ताल अपनी दो खुबसूरत जीलों के लिए जाना जाता है इन जीलों को एक छोटी पाहाडी अलग करती है उपर पाहाडी से देखने पर ये दोनों जीले बहुत खुबसूरत दिखती हैं टिकर ताल मोने हिल्स में घूमने के लिए सबसे बहतरीन जगाओं में से एक है इस ताल के चारों तरफ मौजूद ग्रीन री और पीसफुल इंवायमेंट बेहधी शानदार है यहां आप कई तरह की वाटर स्पोर्ट्स एंड एडवेंचरस एक्टिविटीज कर सकते हैं यहां जो सामने आपको राइड दिख रही है यहां बनाना राइड है जिसके चार्जेस 500 रुपीज पर परसन है और यहां सामने की राइड जेट स्कूटर राइड है जिसके चार्जेस 1000 रुपीज पर परसन है पैरा मोटर्स यहां की बेस्ट राइड है जिसके चार्जेस 1500 रुपीज पर परसन है और इसके अलावा आप यहां पैरा सेली और नॉर्मल बोर्टिंग भी कर सकते हैं अगर मोर्नी हिल्स आने की बात करें तो वैसे आप मोर्नी हिल्स कभी भी आ सकते हैं बट बेस्ट टाइम आपके विजिट के लिए सेप्टेंबर टू एप्रेल रहेगा मोर्णी हिल्स में स्टी के बेस्ट आप्शन टिकर ताल के पास बना यह रेजॉर्ट है जिसे आप हर्याना टूरिजम की वेबसाइट से बुक कर सकते हैं टिकर ताल रेजॉर्ट में एक रेस्टोरेंट और बार भी है टिकर ताल में पारकिंग चार्जेज, कार के लिए 50 रुपीज और स्कूटर के लिए 20 रुपीज है टिकर ताल के बाद हम गए मोर्णी फोर्ट मोर्णी फोर्ट को आप मौर्णिंग 9 एम से इवनिंग 5 पीम तक विजिट कर सकते हैं मोर्णी फोर्ट 2000 साल पुराना है इसे Queen मोर्णी ने बनवाया था Queen मोर्णी एक बहुत ही नियाय प्रेयरानी थी और उन्ही के नाम पर यहां के लोकल्स ने यहां के माउंटेंस को मोर्णी हिल्स नाम दिया अब इस fort को museum and nature study center में convert कर दिया गया है इस museum में endangered and extinct species and उनके natural habitat के बारे में बताया गया है यहां endangered species की protection को परमोट किया गया है सांथी बताया गया है कि हम अपना contribution इन species के लिए better environment create करने में कैसे कर सकते हैं इस museum में हर्याना के migratory birds के बारे में भी बताया गया है यहां human beings and animals के life cycle को भी दिखाया गया है सांथी ये भी दिखाया गया है कि वो आपस में कैसे interrelated है और एक दूसरे के लिए कितने important है यह प्लेस बहुती peaceful and clean है तो आप भी जब यहां विजित करें तो इस जगर को clean रखने की पूरी कोशिश करें इस फोर्ट में आप सालों पुराना बर्गत का पेड़ देख सकते हैं फोर्ट के बाहर एक सुन्दर सा भगवान शिव जी का मंदिर है और यहां भी आप सालों पुराना बर्गत का पेड़ देख सकते हैं और इसके साथ ही आपका मोर्नी हिल्स का ये वर्च्वल ट्रिप एंड होता है और इस तरह के ट्रेवल व्लॉग देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें थैंक्स फर वाचिंग